बूर्णिंगे स्टूडेंट्स यह आपका पार्ट शिक्स वीडियों परस्णावड़ी एट एपे हैं और कोस्टनमर है बिश कर रहा है तिरबूज ए बीसी को बीसी को सी ए और एबी को क्रमा नुसार बढ़ा कर बहिस कोड़ अलफा बीटा गामा बनाए गया है अलफा बीटा अलफा बीटा गामा यह तुन वही स्कोड बनाए गया है तो इन तीनों वही स्कोड़ों कर यह तिन सो साथ डिगरी होगा यह हमें साबित करना है चली देखते हैं इस तरह का कोस्टनम लोग पिछले वीडियो में बना चुके इसी एक्सेसाइज यह दिया है त क्रमा नुसार बढ़ा कर क्रमा नुसार बढ़ा कर बहिस्कोड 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 अलफा बीटा और गामा बनाया गया है तो सि्द्ध करना है क्या सिद्ध करना है हुमें सिद्ध करना है कि 20-2 बहिस्कोड का योग जो होगा वह आपका 360 याणी अलफा प्लस बृता प्लस गामा बराबर में 360 होगा यह हमें साबित करना है लिए इसका प्रमान देखो तो बहुत ही सिंपल सा कोस्टन है, मैं यहाँ पर देख सकता हूँ कि अलफा प्लस में, अलफा प्लस में एंगल A, C, B, एंगल A, C, B बराबर में 180 डिग्री हो जाएगा, रैखी की गुम से, देख रहाँ ना, बराबर में 180 डिग्री समिकरन दो हुआ, यह भी आपका रैखी की गुम से, बीटा प्लस एंगल B, C, उसी तरह से गामा और प्लस में एंगल A, B, C, गामा प्लस में एंगल A, B, C, बराबर में 180 डिग्री, कैसे, यह समिकरन तीनों जागा, यह भी आपका रैखी की गुम से, ठ समीकरन एक दो तथं तीन को जोडने पर तीनों समीकरनों को जोड देता हैं जोडने पर देखें क्या होचागा वर देखो अलफा प्लस बीटा प्लस गामा प्लस में एंगल A, C, B प्लस में एंगल B, A, C और प्लस में एंगल A, B, C बराबर में X, O, C, प्लस X, O, C और प्लस में X, O, C तीन बरवनेटी होगा ना जी तोरे अलफा प्लस बीटा प्लस गामा देखो एंगल A, C, B, B, A, C और A, B, C A, C, B, B, A, C और ABC यह तीनों मिला के कितना हुए 180 डिग्री ना तिर्भूज के तीनों कोड है और बराबर में इन तीनों को जोड़ोगे तो 540 डिग्री यहां क्यों हुआ यह यह एक 180 क्योंकि आपको पता है कि तिर्भूज के तीनों कोडों का योग तीनों कोड़ों का योग 180 डिगरी होता है 180 डिगरी होता है ठीक है यह 180 ले जाके उदर घटा दो तो यहां से अलफा प्लस बीटा प्लस में गामा बराबर में आ जागा यह आपका प्रमानिक हो गया कितना सिंपल सा था ऐसे यह बता चुके था आपको चलते नेक्स कोशल पर अगला कोशल